नमस्कार, आप देख रहे हैं Gardener dost। आज आपको बताएंगे पपाया का प्लांट लगाने की विधि। पपीता का प्लांट ऐसे आप लगा सकते हैं बीज से द्वारा, जो भी आप पपाया खा रहे हैं उससे भी लगा सकते हैं। लेकिन आपको जहां भी पपाया का प्लांट मिले वहां से आप नर्सरी से दस या बारह रुपये में ले आ सकते हैं। आज एक बात बताएंगे, इसका पपाया का जो असली वाला जो होता है इसमें मेल फीमेल का बहुत चक्कर रहता है। आप इसलिए तीन चार प्लांट ज़रूर लाएँ एक बार में। अगर बीज से लगा रहे हैं तो अमेजन पे जो लिंक आता है बीज का या कोई भी चीज़ का, अगर आप कहेंगे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पिन कर देंगे। ऐसे तो पपाया का प्लांट आप लगाने के लिए आपको इसमें अच्छा सा वेल ड्रेन खाद लेने की आवश्यकता होगी, जिसमें वर्मी कंपोस्ट और सभी चीज़ मिला हुआ हो। सबसे ज़्यादा वर्मी कंपोस्ट इसमें प्रयोग करें। ये पपाया का प्लांट सबसे ज़्यादा यही इसमें चांस रहता है जो सूख जाने का, या एक तरह का बीमारी है bihar यूपी में, जो कि बहुत बड़ा बीमारी है। ऊपर जाके ये पीक पे जाके गल जाता है। ये एक बीमारी फैला हुआ है, ये किसी को आज तक नहीं पता हुआ है, वैज्ञानिक को भी नहीं पता है जो ये कैसे हो रहा है, जो कि bihar यूपी में ये बीमारी है। वो इससे खेत का खेत सूख जाता है एक दिन के अंदर में ही पपाया का प्लांट। अगर आपको एक भी प्लांट में वैसा फंगस दिखे तो आप उसे हटा दें तुरंत और दूसरा लगा दें। ऐसे ही करके वो लगाया जाता है, मतलब काट दें और उसे हटा के अपने खेत से फेंक दें, क्योंकि उसमें जो लगा रहता है कीड़ा वो वही इसको पूरा डैमेज कर देता है। ऐसे तो इसका पपाया का प्लांट आप किसी भी नर्सरी से ला सकते हैं। नर्सरी में यह दस या बीस रुपये में देगा। तो नर्सरी से जैसे ही लाए तो चार या पाँच प्लांट लाए एक बार में और उसे गमला में लगाएं। गमला में वर्मी कंपोस्ट और वगैरह वगैरह सारा चीज़ मिला दें, जैसे मिट्टी, वर्मी कंपोस्ट और कोई चीज़ का खाद, नीम ऑयल या कोई चीज़ का खाद, जिससे उसमें फंगस ना लगे। और फंगस ना लगेगा तो अच्छा से प्लांट ग्रो होगा। पपीता में मेल ही प्लांट आ जाता है, ये भी दिक्कत होता है। मेल प्लांट ज़्यादा होने के कारण लोग पपीता लगाना छोड़ देते हैं और फीमेल का उतना चांस नहीं रहता है। फीमेल नहीं रहेगी तो इसका मेल प्लांट ही तबाह करता है, इसलिए मेल और फीमेल का चूज तो करना इतना आसान नहीं है जीन वो विधि द्वारा, वैज्ञानिक द्वारा। लेकिन आप इसका बीज ज़रूर खरीद लें और उसमें ज़्यादा अगर जितना आए मेल फीमेल वो लगा दें, और जब फलने लगेगा तो यही उसका चांस रहता है। ऐसे पपीता का बीज से आप भी लगा सकते हैं, उसका वीडियो आगे में बताएंगे, जो कि आप पपीता खाते हैं घर का उससे भी लगा सकते हैं। लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा ये प्लांट पपीता का चलने के ऊपर होता है और ये सूख जाने का डर रहता है। तो आप इसको पानी ज़्यादा प्रयोग ना करें, पानी ज़्यादा प्रयोग होगा तो ये सूख जाने का डर रहता है। हरदम ही पानी कम रहेगा, जितना कम लगेगा इसके जहाँ पे ये लगाया जा रहा है आप ज़रूर लगाएं। पपीता तो ऐसे खाने में बहुत अच्छा लगता है कितने आदमी को, हमको तो उतना अच्छा नहीं लगता है, लेकिन ये आपको साठ या सत्तर दिन में बहुत अच्छा फ्लावर देने लगेगा और ये प्लांट फलने लगेगा, थोड़ा मतलब बड़ा होगा तो। यही होता है जो ठंडा में ये सूखने का ज़्यादा चांस रहता है। अब तो इसका लगाने का समय आ गया, बीज लगाने का भी। मैं आपको लगा के ज़रूर बता दूंगा दो चार दिन में, क्योंकि ऐसे ही वीडियो बार बार आती रहेगी। इसलिए मेरे चैनल पर पहली बार आए होंगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। ये प्लांट लगाने के लिए आपको पपीता का सीड कहीं से मंगवा ले, अगर सीड नहीं है तो पेड़ ही मंगवा ले, तीन चार पेड़ हो जाएगा चालीस रुपया या तीस रुपया में। उसके बाद उसी पेड़ को लगा दें, उसी पेड़ को तीन गमला में लगाए, लेकिन बीस इंच वाला में गमला में लगाए। वर्मी कंपोस्ट थोड़ा ज़्यादा दे, अगर मिट्टी दे रहे हैं तो वो भी मिट्टी दे, आधा मिट्टी दे, आधा अगर वर्मी कंपोस्ट आपके पास है तो वर्मी कंपोस्ट दे। और उसके मिट्टी जो निकलने का छेद रहना चाहिए गमला में, नहीं तो छेद थोड़ा रूट रॉट होगा तुरंत प्लांट मर जाएगा। और नीम ऑयल अगर आपके पास है तो नीम ऑयल भी दे दें। नीम ऑयल देने से यही होगा जो इसका प्लांट सूखेगा नहीं, और सूखने का नहीं होगा तो आप कारगर इसका चलने लगेगा प्लांट। और नीम ऑयल नहीं दीजिएगा तो बहुत दिक्कत है, नीम ऑयल तो ज़रूर इसमें दे दें। ऐसे इसका प्लांट लगाने के लिए आपको कोई भी उतना आवश्यक नहीं होता है, जो कोई भी मिट्टी में लग जाएगा। अगर गार्डन में लगा रहे हैं तो बहुत अच्छा लगेगा, लेकिन गार्डन में थोड़ा ऊंचा करके लगाए। इसे सीमेंट के बोरी में वो लगाएं तो वो भी अच्छा होगा, क्या कि सीमेंट के बोरी में ज़्यादा से ज़्यादा मिट्टी बालू अट सकता है। और इसका कलम विधि द्वारा लगाने का हम बता देंगे, वो भी देख रहे हैं वो कैसे होगा, उसका भी मैं वीडियो आधा बना लिया हूँ, ज़रूर डालेंगे उसमें भी कलम विधि द्वारा इसका कैसे लगाया जाता है। ऐसे इसका पपीता का प्लांट आपको सभी डेंगू में खाया जाता है, प्लेटलेट्स जब घट जाता है तो पत्ता खाया जाता है, इसलिए वो उस समय तो ये बहुत महंगा मिलने लगता है, तो उस समय भी आप लगा सकते हैं ऐसे। लेकिन इसका सबसे अच्छा है जो मेल फीमेल का चयन करना, वो इतना आसान नहीं है। अगर बीज द्वारा चयन कर रहे हैं तो भी इतना आसान नहीं है। एक पपीता का गार्डन में लगाने के लिए एक ही प्लांट आपको एक गमला में लगाए, दो गम एक गमला में दो प्लांट ना लगाए। और सुबह शाम का धूप चाहिए इसको, मतलब पूरा दिन भर का, जैसा गर्मी में धूप होता है। पानी अपने हिसाब से दीजिए, क्योंकि आपका जो हो अगर रूट रॉट ना होना चाहिए। और ऊंचाई पे सीमेंट की बोरी में है तो भी वो तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं दूसरा चीज़ में रहेगा तो उतना अच्छा नहीं रहेगा। हम ऐसे ये लगाने में बहुत आसान होता है पपीता का प्लांट। पपीता का प्लांट लगाने के लिए आपको अगर आपके पास एन पी के उन्नीस उन्नीस है तो वो भी दे सकते हैं। अगर सीधे यूरिया पोटास मिला के देना है तो वो भी दे सकते हैं, इसका खाद वही होता है। और अगर वो जो सब्जी की खाद बनाने की विधि बताए थे लिक्विड फर्टिलाइज़र, वो भी दे सकते हैं। वो दीजिएगा तो और फलने का चांस बढ़ जाएगा। मैंने अपने गुलाब में दिया हूँ, गुलाब में बहुत सारा स्पाइक दे के बहुत सारा कली बनने लगा है और मोटा मोटा कली बन रहा है, जिससे गुलाब मेरा फलने लगेगा और थोड़ा दिन में फलने लगेगा। और देखिए कैसा होता है गुलाब का प्लांट।
ऐसे तो पपीता का प्लांट बहुत अच्छा सर्वाइव कर रहा है मेरा। ये अभी एक महीने का हो गया है। ये अब जैसे ही दो तीन महीने में ये फलने लगेगा। इसमें दो तीन वेराइटी आता है। एक देहाती वाला आता है जो गांव देहात में, लेकिन bihar में वैसा कोई पपीता नहीं होता है। ये हाइब्रिड वाला है। हाइब्रिड वाला आपको किसी भी फॉर्म में रेड लेडी या कोई भी वैसा कंपनी का ले ले जो अच्छा चले, सर्वाइव भी अच्छा करे। ऐसे तो पपीता का प्लांट लगाने में सबसे आसान होता है। और पपीता जब लग जाए तो उसके बाद ही इसका प्लांट आप ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। अगर बिया बिया जो लग जाए, अगर पेड़ ला रहे हैं तो उसमें वर्मी कंपोस्ट ज़्यादा रहेगा तो सर्वाइव और भी अच्छा करेगा। वो गमला में बीस इंच वाला ही गमला में ले, छोटा गमला में जितना छोटा लीजिएगा वो उलटने का ज़्यादा चांस रहेगा, तो आप ये लग नहीं सकता है। बीस इंच वाला में लीजिएगा तो वो उल्टेगा नहीं और वो ठीक ठाक चल जाएगा और वो सर्वाइव भी कर जाएगा अच्छा से। और सर्वाइव जैसे ही कर जाएगा तो आप उसे रहने दे वैसे ही। इसको धूप वूप ज़्यादा चाहिए तो धूप भी लग जाएगा और सर्वाइव जैसे ही कर जाएगा तो वो प्लांट आपका बहुत अच्छा चलेगा और बहुत अच्छा चलेगा तो बहुत अच्छा फल देगा और ज़्यादा से ज़्यादा फल आएगा। एक साल तो प्लांट अमूमन चलता है, एक साल बाद ये हाइब्रिड वाला सूख जाता है। ऐसे दूसरा वेराइटी तो एक साल तक रह जाता है। ये वेराइटी एक साल तक सूख जाता है, उसके बाद फिर लगाना पड़ेगा। फिर आप ठंड के मौसम में यही अप्रैल तक लगा सकते हैं और मार्च अप्रैल तक ही ये लगता है। ये देखिए, आप अगर दो हज़ार लाइक पूरा दीजिएगा तो वो बीज से लगाने का विधि बता देंगे। बीज से लगाने का बहुत आसान विधि रहता है, वो भी बता देंगे। मेरे चैनल पर पहली बार आए होंगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। ऐसे ये छोटा है, जैसे ही जैसे ये बड़ा प्लांट बनने लगेगा मैं आपको वीडियो बना के बताता रहूँगा बार बार। ऐसे बहुत सारा चीज़ पे वीडियो मेरा आते रहता है। आप मेरे चैनल पर पहली बार आए होंगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। ऐसा वीडियो बार बार आते रहेंगे। धन्यवाद। ऐसे ही।